बाबा ले और पोता बरते, ये हिंदी की एक ऐसी लोकोक्ति है जो आपने बहुत लोगों के मुंह से सुनी होगी, खासकर तब जब आप कोई भी सामान लेने जा रहे हो। इस लोकोक्ति का अर्थ निकलता है कि कोई भी टिकाऊ सामान लेना, यानी कि एक लॉन्ग लास्टिंग चीज आप ले रहे हैं। बाबा ने ली और उसको पोता भी बरतेगा। अब आज के संदर्भ में मेरे को ये क्यों बोलना पड़ रहा है, वो इसलिए बोलना पड़ रहा है कि हम आज ऐसा टॉपिक पढ़ने वाले हैं जो हर एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, बट आपको बार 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 पढ़ना पड़ता है। तो आज के बाद ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला है। आज बाबा ले पोता बरते वाली उक्ति को चरितार्थ करूंगा मैं इस क्लास में। बस आप लोग मेरे साथ जुड़े रहिए। तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? ramjikipathshala में आपका बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत ही बढ़िया ढंग से चल रही होगी। वर्णमाला एक ऐसा टॉपिक है जिससे एक या दो प्रश्न है जरूर देखने के लिए मिलते हैं उन एग्जाम्स में जिसके सिलेबस का एक बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा होता है हिंदी। हिंदी व्याकरण, वहां से आपको ये एक दो प्रश्न जरूर देखने के लिए मिलेगा। आज के समय में प्रश्नों की जो लेवल है, प्रश्नों का जो लेवल है, स्तर है, वो अब बहुत ज्यादा बढ़ रहा है। तो आज इस क्लास में हम लोग जबरदस्त तरीके से तैयारी करेंगे, चाहे आप कोई सा भी एग्जाम कर रहे हो, पर स्पेशली लेखपाल वगैरह, यूपी ट्रिपल एस सी के जितने भी एग्जाम हैं, कांस्टेबल वगैरह जितने भी पुलिस के एग्जाम हैं, सबके लिए ये रामबाण क्लास आपकी होने वाली है। इस, इस टॉपिक को आ, हम पार्ट्स में पढ़ेंगे, संभवतः दो तीन पार्ट्स में पढ़ेंगे, क्योंकि ramjikipathshala की सबसे बड़ी बात यह है कि आप कम से कम टाइम कंज्यूम कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा गेन कीजिए। ठीक है, तो पहला पार्ट हमारे सामने यहाँ पर ही है। तो टॉपिक है हमारा क्या? वर्णमाला। क्या है दोस्तों? टॉपिक है वर्णमाला। ठीक है, नाम से ही पता लग रहा है वर्णमाला क्या चीज है। देखो वर्णमाला यहाँ पे है वर्ण प्लस माला, क्या लिखा हुआ है? वर्ण प्लस माला, यानी वर्णों की माला। वर्ण, जो वर्ण शब्द होता है इसके तीन अर्थ निकलते हैं। कितने? तीन अर्थ निकलते हैं इसके। पहला वर्ण, आपने इतिहास में पढ़ा होगा, जो वर्ण होता है इतिहास के परिप्रेक्ष्य में वो ये है कि ऋग्वैदिक काल में वर्ण होते थे, समाज को चार प्रमुख वर्णों में बांटा गया था। जो पढ़ने पढ़ाने वाले थे उनको ब्राह्मण कहा जाता था, जो सुरक्षा का कार्य करते थे चाहे आंतरिक हो चाहे बाह्य हो उसको क्षत्रिय कहा जाता था, जो खेती व्यापार और पशुपालन करते थे उनको वैश्य कहा जाता था, और जो अन्यत्र कार्य करते थे, जितने भी शेष कार्य बचे हुए हैं, उनको शूद्र कहा जाता था। तो ये वर्ण है। दूसरा वर्ण है, वर्ण कलर को कहते हैं, रंग को कहते हैं। पर जब हिंदी की बात आती है तो वर्ण हिंदी की मौलिक इकाई के रूप में सामने निकल के आता है, सबसे छोटी इकाई के रूप में निकल कर आता है। तो अगर वर्णमाला की बात की जाए तो वर्णमाला कहते किसको है? तो यहां पर क्या है, वर्णों की माला, वर्णों की माला, यानी कि जो वर्ण है, जो हमारा सबसे छोटी इकाई है, उन सबको जब हमने एक धागे में पिरो के एक जो संगठन, एक समूह बना लिया है, उसको क्या कह रहे हैं हम लोग? वर्णमाला कह रहे हैं। वर्णमाला के बारे में अगर डायरेक्टली आपसे क्वेश्चन पूछा जाए, पूछा भी जाता है अलग अलग एग्जाम में कि वर्णमाला क्या है, तो आप डायरेक्टली बोल देंगे कि वर्णों का क्रमबद्ध समूह। कैसा? क्रमबद्ध, यानी एक तरीके से, बेतरतीब तरीके से नहीं पढ़ी ये चीजें। अब क्रमबद्ध समूह क्यों कहा जा रहा है, इसका सीधे सीधे एग्जाम्पल मैं आपको ये देना चाहूंगा। जब हम आगे व्यंजन पढ़ेंगे तो व्यंजन में सबसे पहले हमारे स्पर्श व्यंजन आएंगे, जिसमें कवर्ग होगा, चवर्ग होगा, आपका टवर्ग होगा, तवर्ग होगा और पवर्ग होगा, है ना। क से लेकर प वर्ग तक होगा। तो जो क वर्ग है वो कंठ से बोले जा रहे हैं, यानी कि कंठ से बोलने वालों को अलग रख दिया, उसके बाद तालु से बोलने वालों को रख दिया, उसके बाद मूर्धा से बोलने वालों को रख दिया, उसके बाद आपके दंत दांतों से बोलने वालों को रख दिया, उसके बाद ओटों से बोलने वालों को रख दिया। तो एक क्रम से चीजों को जहां पे रखा गया है उस समूह को क्या कह रहे हैं हम लोग, उस समूह को क्या कहा जा रहा है, आपका वर्णमाला कहा जा रहा है। अब सबसे बड़ी बात है, ये चीज निकल के आती है कि सर <coughs> ये तो बात हो ही गई है हमारी कि भाई वर्णमाला ये क्या चीज है। आपने बताया भी कि वर्ण आ, समाज के चार हिस्सों को भी कहते हैं, रंग को भी कहते हैं और भाषा की सबसे छोटी इकाई को भी कह रहे हैं, मूलभूत इकाई को। पर इसका सही सही मतलब बताओ कि वर्ण होता क्या है। तो वर्ण की बात है, वर्ण के बारे में आप ध्यान से सुनिए। वर्ण वो चीज है जो मुख से निकली सबसे छोटी ध्वनि, यानी आपने मुख से किसी भाषा को बोलने के लिए, किसी लैंग्वेज को बोलने के लिए जो सबसे छोटी यूनिट उच्चारण की है, उसका प्रोनाउंसिएशन किया है, मुख से निकली सबसे छोटी ध्वनि, उससे छोटा कुछ भी ना हो, उसको वर्ण कहा जाता है। मुख से निकलने वाली सबसे छोटी ध्वनि, जैसे क, क, आप क से छोटा आप क्या बोलेंगे? क से हिंदी में अगर आपसे बोला जाए कि भाई हिंदी में कुछ बोलो, तो आप बोलेंगे क, ख, ग, च, त, प, र। र से छोटा क्या बोलेंगे? र से छोटा कुछ है नहीं। तो यही सबसे छोटी ध्वनि है, मुख से निकलने वाली जो सबसे छोटी ध्वनि है उसको वर्ण कहा जाता है। और वह ध्वनि कैसी होनी चाहिए? जिसके हम खंड नहीं कर सकते, जिसको हम और ज्यादा तोड़ नहीं सकते। यदि आप बोल रहे हो अ, तो इससे इसको और इससे कैसे कम तोड़ सकते हो? जैसे आपने लिखा यहां पर, जैसे आपने लिखा यहां पर आ, रा लिख दिया, जैसे आपने क्या लिख दिया, रा लिख दिया, तो आप इस रा को तोड़ सकते हो र प्लस अ में, आ में, किसमें, र प्लस आ में तोड़ सकते हो। बट आपसे कोई बोलने लगे कि र को भी तोड़ो, रा को भी तोड़ो। अगर आप और उसमें भी जाएंगे, अगर आप और उसमें जाएंगे, आ, आ, अंदर जाएंगे तो र भी टूट जाएगा। किसमें टूट जाएगा? र प्लस अ में, क्योंकि कोई भी व्यंजन किसके बिना स्वर के सहारे से नहीं बोला जाएगा। परंतु ये जो हल रूप है व्यंजन का, जो सबसे छोटा रूप होता है, जहां पर व्यंजन का उच्चार, व्यंजन को उच्चारण या उसको लिखा जाता है या प्रदर्शित किया जाता है बिना किसी स्वर के, उसको हल रूप कहते हैं। तो इससे भी छोटा क्या निकालोगे, या अ से छोटा क्या निकालोगे? तो मुख से निकलने वाली सबसे छोटी ध्वनि जिसके हम टुकड़े नहीं कर सकते, उससे ज्यादा छोटा नहीं कर सकते, उसको क्या कहते हैं दोस्तों? उसको कहते हैं वर्ण। दोस्तों कहें, बच्चे कहें, क्या कुछ भी कहते हैं, टीचर के लिए सब होता है। तो जो सबसे छोटी ध्वनि है मुख से निकलने वाली, उसको क्या कहते हैं हम? वर्ण कहते हैं। <clears throat> अब एक बात है, बहुत सारे लोग आपको एक चीज बताते हैं कि भाई एक चीज तो है वर्ण, एक है ध्वनि, एक है अक्षर, ठीक है। अभी जहां पे हमने बात की है डायरेक्टली, यहां पे देखो आप, वर्ण की बात की कि वर्ण सबसे छोटी ध्वनि है, वर्ण सबसे छोटी ध्वनि है। तो आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि वर्णमाला की बेसिक यूनिट क्या है, वर्णमाला की सबसे छोटी इकाई क्या है, या मुख से निकलने वाली सबसे छोटी इकाई को क्या कहते हैं। तो कहीं जगह तो वर्ण लिखा रहता है, कहीं जगह लिखा रहता है ध्वनि। तो आपको मैं एक बात बताऊं, अगर वर्ण और ध्वनि में कंपैरिजन करना हो तो वर्ण इज इक्वल टू ध्वनि। जो वर्ण है वो ध्वनि के समान ही है, यानी कि वर्ण और ध्वनि एक ही है। वर्ण कह लीजिए या ध्वनि कह लीजिए, ये मोटे मोटे शब्दों में बात है। वर्ण को ही ध्वनि, ध्वनि को ही आप वर्ण कह सकते हैं मोटे शब्दों में, दोनों में कोई ज्यादा अंतर नहीं है। परंतु अगर आप इसको स्पेसिफिकली देखें, आप इसको गहराई से देखें, तो वर्ण क्या है? वर्ण ये यहां पर लिखा हुआ है, ये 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 लिखा हुआ है यहां पर वर्ण। पर जब मैं इसको बोलूंगा, इसका उच्चारण करूंगा, मैं बोलूंगा क, तो जब मैंने वर्ण का उच्चारण किया तो मेरे मुंह से जो निकला वो ध्वनि है। बहुत अंतर नहीं है। वर्ण के उच्चरित रूप को, वर्ण के उच्चरित रूप को, जो वर्ण लिखा हुआ है कोई बात नहीं, सब है वहां पर, पर जब मैंने उसका उच्चारण किया तो जो उच्चरित रूप है, उच्चारण के रूप से जो निकल के आया है मेरे मुख से, उसको ध्वनि कहा जाता है। तो वर्ण और ध्वनि एक ही है। बहुत सारे लोग वर्ण, ध्वनि और अक्षर को बराबर बताते हैं, बोलते हैं कि भाई अक्षर भी वर्ण ही होता है, ऐसा बहुत मोटा मोटा बता देते हैं, परंतु वर्ण अक्षर नहीं होता है। इस बात को आप अच्छे से ध्यान कर लीजिए। आज आपको अक्षर के बारे में मैं चीजें बताऊंगा।
देखो, वर्ण इक्वल टू ध्वनि बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं है, पर अक्षर, ठीक है, अक्षर, बहुत सारे लोग इस तरह का लॉजिक देते हैं कि जो अक्षर है ये दो शब्दों से मिलकर बना है, अ जमा अक्षर, अ मतलब नहीं, क्ष मतलब शरण, जिसका क्षरण नहीं होता, जिसको तोड़ा नहीं जा सकता, उसको अक्षर कहते हैं। और वही परिभाषा किसकी है कि भाई जिसके खंड नहीं हो सकते, ऐसी छोटी ध्वनि, वो वर्ण कहला रहा है। परंतु ये इसका मतलब नहीं है। अक्षर का मतलब ये जरूर है कि जिसको तोड़ा नहीं जा सकता, जिसका क्षरण नहीं होता। परंतु आपको मैं एक बात बताऊं, सबसे छोटी यूनिट होती है वर्ण। किसी भाषा की सबसे छोटी इकाई है वर्ण। वर्ण से ऊपर जो आता है उसको कहते हैं अक्षर, उसको कहते हैं अक्षर। और अक्षर से ऊपर आता है शब्द। क्या आता है? शब्द। ठीक है, अब देखो कोई भी कोई भी शब्द लिखा हुआ है तो उसमें वर्ण होंगे, ठीक है, शब्दों से मिलकर के वर्ण बनता है, ऐसा नहीं। वर्णों से मिलकर के पहले अक्षर बनते हैं और अक्षरों से मिलकर क्या बनता है? शब्द बनता है। अक्षरों का दूसरा नाम है शब्दांश। शब्द के अंश, शब्द के टुकड़े, शब्द के टुकड़े, उसको कहते हैं शब्दांश। ठीक है, और अक्षर क्या होता है? अक्षर वो होते हैं जिनका उच्चारण एक झटके में होता है, जिनका उच्चारण एक झटके में होता है। बात यहां पे एक बात ध्यान से समझिए, मैं बहुत अच्छे समझाने का प्रयास कर रहा हूं। अक्षर वो है जिसको तोड़ा नहीं जा सकता, परंतु ये वर्ण वाली परिभाषा में नहीं है। ठीक है, वर्ण की परिभाषा है कि मुख से निकलने वाली सबसे छोटी ध्वनि जिसके टुकड़े नहीं हो सकते, तो वर्ण और ध्वनि एक ही है। जो ध्वनि है वो वर्ण का उच्चरित रूप है। परंतु जब अक्षर की बात आती है, अक्षर का शाब्दिक अर्थ है जिसका क्षरण नहीं होता, परंतु उसका वर्ण से कोई मतलब नहीं है। यदि आपने यहां पर लिख रखा है छोटी, क्या लिख रखा है? छोटी, तो आप इसको तोड़ेंगे बीच में। अगर आपको बोलना है, आप इसको तोड़ के बोलो, तो आप कैसे बोलोगे? आप इसको तोड़ के, संधि विच्छेद नहीं करना है, संधि विच्छेद होगा भी नहीं इसका अभी फिलहाल। तो आपसे बोला जाए छोटी को तोड़ के बोलो, तो आप कैसे बोलोगे? छोटी। क्या बोलोगे? छोटी, ऐसे बोल दोगे। ठीक है, सबसे को तोड़ के बोलो, सबसे, सबसे छोटी। तो एक झटके में जो बोला जा रहा है, शब्द का वो हिस्सा जो एक झटके में बोला जा रहा है, उसको कहते हैं अक्षर। अब बात समझ में आई? छोटी में क्या हुआ? छोटी, एक झटके में। अक्षर वो वो चीज है, शब्द का वो हिस्सा जिसको एक झटके में बोला जाता है। छोटी, छो अलग हो गया, टी अलग हो गया। <coughs> समझ आता हूं। <coughs> छोटी ये हो गया, ये आपका छो एक अलग अक्षर हो गया, टी आपका अलग अक्षर हो गया। सब से, सब अलग अक्षर हो गया, से अलग अक्षर हो गया। इन दोनों को मिलाएंगे तो क्या बन जाएगा? पूरा शब्द बन जाएगा। अब आप बोलोगे सर नाम तो अक्षर है और आपने बोल दिया छोटी, तो सर अभी आप कह रहे हो कि अक्षर वो है जिसका क्षरण नहीं हो सकता, तोड़ा नहीं जा सकता। सर हम छो को तोड़ तोड़ सकते हैं, क्यों नहीं तोड़ सकते हम? हम छो को तोड़ सकते हैं, बिल्कुल तोड़ सकते हैं। आप टी को तोड़ सकते हैं सर हम? हाँ तोड़ सकते हैं, मैं बोल रहा हूं। तो सर आप अक्षर कैसे कह रहे हैं, क्षरण कैसे नहीं हो रहा है? देखो बात आपकी बिल्कुल सही है। अक्षर क्या चीज है? शब्द का वो हिस्सा जो एक झटके में बोला जा रहा है, ठीक है, शब्दांश का उसका अन्य नाम है। तो आपकी जो बात है, आप बोलेंगे कैसे? आप इसको तोड़ देंगे, छ जमा ओ जमा ट जमा ई, तो कैसे बोलेंगे? छ ओ ट ई। तो आप ये महसूस करो दोस्तों, जब आपने बोला छोटी छोटी, तो शब्द का उच्चारण वही रहा जो एक्चुअली में है, परंतु यदि आप इसको तोड़ने का प्रयास करेंगे तो उच्चारण बदल जाएगा। ध्यान से देखो, छोटी, पर अगर इसको तोड़ेंगे और भी ज्यादा तो उसका मायना ही बदल जाएगा, उसका उच्चारण बदल जाएगा शब्द का। छ ओ ट ई, क्या छोटी रहा? नहीं रहा ना। बात समझ में आ गई? इसको कहते हैं अक्षर। यानी कि अक्षर को कहते हैं शब्दांश, शब्द का वो हिस्सा जो एक झटके में बोला जा रहा है। जैसे राम है तो रा म, राम, रा एक अक्षर हुआ, म एक अक्षर हुआ। पर अगर आप बोलोगे र आ म, तो राम तो नहीं निकला ना, राम तो नहीं निकला। तो अगर उच्चारण ही चेंज हो गया है तो आप वो फिर अक्षरों में नहीं होगी बात, वो फिर आपके वर्णों में चली जाएगी बात। परंतु हमको अक्षर निकालना है। I think समझ में आ गया होगा ये बात है। देखो ऐसे चीजों को समझना और पढ़ना चाहिए। अब बात करते हैं लिपि की। लिपि है ना, जिसको स्क्रिप्ट बोलते हैं कि भाई स्क्रिप्ट है, लिपि है। लिपि क्या चीज होती है? लिपि होती है भाषा का लिखित रूप। भाषा को ये जो ये जो लिखा हुआ है ना सारा, ये लिपि में लिखा हुआ है। यानी कि आपको पता है हिंदी एक भाषा है, परंतु जब मैं उसको कागज पर पन्नों पर उतारूंगा, उससे महबूबा के नाम खत लिखूंगा, अपने इश्क के संदेशे भेजूंगा, तो जब वो लिखी जाएगी तो वो जो लिखित रूप होगा, जो पन्ने पर उतर के आएंगे आपके दिल के जज्बात, वो चीज होगी लिपि। जैसे हिंदी जो भाषा है उसकी जो लिपि है, मतलब कि हिंदी को हम जैसे लिखते हैं उसको क्या कहते हैं? लिपि। और हिंदी की लिपि है देवनागरी, क्योंकि संस्कृत से ही हिंदी का उदय हुआ है। संस्कृत को मातृभाषा कहते हैं, सब भाषाओं की जननी कहते हैं, देव भाषा कहते हैं। तो संस्कृत से ही हिंदी का निर्माण हुआ, विकास हुआ। क्योंकि संस्कृत की देवनागरी है तो हिंदी की भी देवनागरी ही है। जैसे अंग्रेजी है, अंग्रेजी भाषा है, लिपि रोमन है। देखो जैसे मैं आपको एक बात बताऊं, जैसे मेरा नाम है राम, तो मैंने लिख दिया यहां पर राम, राम लिख दिया। तो ये जो राम लिखा हुआ जिस तरह से है, ये अंग्रेजी भाषा का लिखित रूप है, ये रोमन में लिखा हुआ है। किसमें? ये रोमन में लिखा हुआ है। आप, आप कैसे लिख देते हैं सबसे, जैसे आपने हिंदी में लिख दिया सबसे, है ना, व्हाट्सएप लैंग्वेज सबसे, तो ये जो सबसे लिखा हुआ है ये रोमन में आपका लिखा हुआ है। ये चीज आपको बहुत अच्छे से ध्यान रखनी चाहिए, ठीक है। बात समझ में आई? मैं इसको हटा देता हूं क्योंकि अपने को क्या करना है, अरे ये क्या हो रहा है, एक सेकंड दोस्तों। अगर बात की जाए, अगर बात की जाए दोस्तों किसकी, उर्दू, जो उर्दू है इसकी लिपि है फारसी, और जो पंजाबी है इसकी लिपि है आपकी गुरुमुखी। अब मैं बहुत जबरदस्त टॉपिक की तरफ आगे बढ़ रहा हूं, ध्यान से आप लोगों को सुनना है, समझना है। अगर बात की जाए कि देवनागरी में जो देवनागरी लिपि है किसकी, संस्कृत की, हिंदी की, उसमें वर्णों की संख्या कितनी है, तो आपको केवल याद रखना है 48। क्वेश्चन आपको ध्यान देना है, देवनागरी में वर्णों की संख्या कितनी है, 48 है। परंतु अगर Hindi Varnmala में पूछा जाए कि भाई हिंदी की वर्णमाला में वर्णों की संख्या कितनी है, तो आपको क्या बोलना पड़ेगा, आपको बोलना पड़ेगा सर 52 है। कितने हैं? 52 है। अगर हिंदी में पूछा जाए वर्णों की संख्या तो बताएंगे 52। कैसे कैसे कि <clears throat> जो वर्णमाला होती है उसमें दो ही चीजें होती हैं, एक स्वर होते हैं, एक व्यंजन होते हैं, ठीक है। क्या होते हैं? वोवेल होते हैं, कॉन्सोनेंट होते हैं। तो अगर बात की जाए स्वरों की, तो स्वर होते हैं कितने दोस्तों, 11 है। कितने? 11। हालांकि अभी क्योंकि मैं एग्जाम वाइज थोड़ा इनको पढ़ा रहा हूं, तो एग्जाम के हिसाब से ही चीजों को मैं लेके चल रहा हूं, क्योंकि एग्जाम ओरिएंटेड चीजें भी रखना जरूरी है। परंतु मैं इनकी एक अलग ही वीडियो बनाऊंगा ऑल एग्जाम की, उसमें इससे भी ज्यादा डिटेल्स आपके पास होंगी। स्वरों की संख्या 3 होती है, मौखिक रूप से होती है 10, लिखित रूप से होती है 13, और सामान्यतः जो पेपर में पूछा जाता है उसके हिसाब से होती है 11। तो 10 और 13 का लॉजिक कभी अलग से बताऊंगा, अलग वीडियो बनाऊंगा, वो एग्जाम ओरिएंटेड नहीं होगी, नॉलेज के लिए होगी, वो भी आप जरूर देखना, कभी बनाऊंगा। परंतु हम ही एग्जाम के हिसाब से पूछ रहे हैं। मैंने यहां 10 11 क्यों नहीं लिखा, 10 13 क्यों नहीं लिखा कि आप लोग बिचल जाओगे, कोई फायदा नहीं होगा। तो स्वरों की संख्या पूछा जाए तो परीक्षा में आप बताएंगे 11, और व्यंजनों की संख्या पूछी जाए तो आप बताएंगे 41। अब तू मास्टर पागल हो गया क्या भाई तू, यार हम लोगों ने 33 पढ़े हैं यार, तू बता रहा है 41, तो भाई साहब मेरे लिए तू यूज मत करना, मेरे को बड़ा बुरा लगता है, ठीक है। <laughs> कर मत देना भाई साहब, मेरे को सच में बहुत बुरा लगता है, क्योंकि मैं बहुत आत्मीय जनों को ही तू बोलता हूँ। मैं बोल सकता हूँ तुम्हें तू, तुमने, मैं मास्टर हूँ भाई तुम्हारा, इस चीज का ध्यान रखना, ठीक है। तो हालांकि लोग बोल देते हैं भाई साहब, गालियां भी दे देते हैं ऐसी ऐसी, बस सुन के भी पसीने आ जाते हैं, पता नहीं कहाँ कहाँ की गालियाँ देते हैं और गालियाँ दे के पता नहीं क्या समझते हैं कि भाई वो बड़े खिलाड़ी हैं, <laughs> बड़े होशियार हैं, पर ऐसा कुछ नहीं, मुझे घंटा फ़र्क नहीं पड़ता <laughs> उन चीज़ों से। पहले पहले मेरे को बड़ा दिक्कत हुई, एक बार जब मैंने शुरू शुरू में चैनल को स्टार्ट किया था तो दिल्ली पुलिस से रिलेटेड कोई वीडियो बनाई थी, तो लोगों ने गालियाँ दी भर भर के, मुझे नींद ही नहीं आई भाई पूरी रात। मैंने सुबह उठ के एक वीडियो बनाई, भाई मेरे को गाली मत दो, जो चीज़ है वही तो मैंने बनाई है। पर धीरे धीरे क्या रहता है ना, ये सब जर्नी रहती है, ये चलता रहता है। अपना काम क्या है कि आप लोगों का भला हो जाए कैसे भी करके। ये सब निःशुल्क सब चीज़ें चल रही हैं, आप लोग पढ़िए। देखो वर्णमाला बहुत सारे लोग पढ़ा रहे हैं, ठीक है, सब अच्छा अच्छा पढ़ाते हैं। देखो मैं बस अपनी तरफ से प्रयास करता हूँ कि आपको बेस्ट दे सकूँ और किसी के घर का चिराग एकदम रोशन हो जाए, क्योंकि जब किसी बच्चे की नौकरी लगती है उसके माँ बाप का दिल बहुत खुश होता है और उसी खुशी के लिए मैं यहाँ पढ़ा रहा हूँ और पढ़ाता रहूँगा। तो स्वरों की संख्या है ग्यारह, व्यंजनों की कुल संख्या की बात अगर दोस्तों की जाए तो इकतालीस आपको याद रखनी है, तैंतीस भी होती है, वो अभी समझाएंगे कैसे। तो व्यंजनों की कुल संख्या इकतालीस, स्वरों की होगी ग्यारह, इकतालीस और ग्यारह अगर काउंट करोगे तो दोस्तों संख्या हो जाएगी बावन। कितनी? बावन, फिफ्टी टू हो जाएगी। अगर देवनागरी में पूछा जाए वर्णों की संख्या तो बता देंगे अड़तालीस। अगर हिंदी में पूछा जाए वर्णमाला की, वर्णों की संख्या कितनी है, हिंदी वर्णमाला में वर्णों की संख्या कितनी है, तो बावन। कैसे कैसे? स्वर हैं ग्यारह, व्यंजन है इकतालीस। समझाता हूं कैसे हैं, ध्यान से सुनो। स्वरों की संख्या ग्यारह है, यहां पे मैंने स्वर लिख दिए ग्यारह, अ, आ, ई, ई, उ, उ, री, ए, आई, ओ, औ। एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह। गिन लो आप लोग। काफी सारे लोग इनको पढ़ाते हैं, ए, आ, छोटी, बड़ी, छोटा हूं, बड़ा हूं, ये नहीं होता। इनके उच्चारण से पता लगता है, क्योंकि यही चल के आगे मात्राओं में परिणत होते हैं। तो ये क्या है? आ, ये क्या है? आ, थोड़ा समय लेगा। उसके बाद ई, ये इसके बाद ई, थोड़ा समय लेगा, क्योंकि इनमें भी दो तरह के पार्टीशन हैं, दो तरह का भेद है। इनमें पहला भेद है आपका ह्रस्व स्वर या लघु स्वर, या जिनको मूल स्वर कहा जाता है। ह्रस्व, ह्रस्व मतलब होता है छोटा, लघु मतलब होता है छोटा। ये चीज आपको समझनी चाहिए। छोटे का क्या मतलब है कि भाई ये बड़ा लिखा जाएगा और ये नहीं। छोटे का मतलब है कि जिनके उच्चारण में कम समय लगता है, जिनके उच्चारण में अपेक्षा में कम समय लगता है, उनको क्या बोलते हैं हम? ह्रस्व स्वर बोलते हैं, छोटे लघु स्वर। जैसे आप यहीं पे देखो, जो अ है आपका ये लघु स्वर है और जो आ है ये आपका दीर्घ स्वर है।
<coughs> आप इनका उच्चारण करके देख लीजिए। इसको बोल के देखेंगे अ, और तुरंत बोलिए अगले वाले वर्ण, अगले वाले स्वर को आ। आप खुद डिफरेंस महसूस कीजिए, अ आ, उससे अधिक समय लगा यहाँ पर दीर्घ में। तो जिनमें कम समय लगता है उनको ह्रस्व स्वर कहते हैं, लघु स्वर कहते हैं और उन्हीं को मूल स्वर कहते हैं। इनकी संख्या है चार। कौन कौन से? आपका जो अ है, आपका जो ई है, आपका जो उ है और आपका जो री है। अ, ई, उ, री, ये चार जो स्वर हैं ये आपके ह्रस्व, लघु या मूल स्वर कहलाते हैं। इनकी संख्या चार है। और इनके अलावा आ, ई, उ, ए, आई, ओ, औ, ये जो सात हैं ये दीर्घ स्वर कहलाते हैं, क्योंकि इनके उच्चारण में ज्यादा समय लगता है। तो दीर्घ स्वरों की संख्या कितनी हुई दोस्तों? सात। सात और चार कितने हो जाते हैं? ग्यारह हो जाते हैं। अब समझते हैं व्यंजनों का गणित। इकतालीस कैसे लेके आए मास्टर जी आप? ध्यान से सुनना दोस्तों, ध्यान से सुनना आज ये बात, ये चीज आपको समझनी बहुत जरूरी है, क्योंकि एग्जाम में ये चीजें पूछी जाती हैं और एग्जाम में ये चीजें पूछी जाती हैं और आपको नहीं याद रही तो एक एक नंबर भी जिंदा मौत देने के लिए काफी है, अगर नहीं आया तो, और आ गया तो मुर्दे को जिंदा करने के लिए काफी है। तो अगर पूछा जाए, देखो ध्यान से मेरे क्वेश्चनों को देखते रहना आप लोग, पूछा जाए देवनागरी में वर्णों की संख्या 48, Hindi Varnmala में वर्णों की संख्या बावन, स्वर 11, कुल स्वरों की, कुल व्यंजनों की संख्या 41। कैसे कैसे ये आपने वो देख लिया। अब अगर पूछा जाए व्यंजनों की संख्या तो कुल व्यंजनों की संख्या है 41। कैसे कैसे ध्यान से सुनिए। इनका जो बंटवारा है, इनका जो भेद है, सबसे पहले प्रकार के स्वर हैं, व्यंजन हैं स्पर्श, दूसरे हैं अंतस्थ, तीसरे हैं ऊष्म, चौथे हैं आगत, पांचवें हैं संयुक्त और छठे हैं उक्षिप्त या द्विगुण व्यंजन। कौन से? उक्षिप्त या द्विगुण व्यंजन। मोटा मोटा आइडिया दे देता हूं, बता देता हूं। स्पर्श व्यंजन, स्पर्श व्यंजन वो व्यंजन होते हैं जिनके उच्चारण में मुख के किसी ना किसी भाग का स्पर्श करते हुए वायु बाहर निकलती है। देखो उच्चारण कब होगा, वायु बाहर निकलेगी, तो जिनके उच्चारण में <clears throat> मुख के किसी ना किसी भाग का स्पर्श करते हुए वायु बाहर निकलती है, उच्चारण होता है, उनको स्पर्श व्यंजन कहा जाता है। इसके ये पांच वर्गों में बटे हुए हैं, <coughs> क वर्ग से लेकर प वर्ग तक, क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग और प वर्ग। क ख ग घ अंग, च, छ, ज, झ, इ, ट, ठ, ड, ढ, न, त, थ, द, ध, न, प, फ, व, भ, म। तो एक वर्ग में पाँच हैं तो पाँच पंजे पच्चीस तो ये हो गए स्पर्श, ठीक है। उसके बाद है अंतस्थ। अंतः का मतलब होता है अंदर, बीच में, स्थ का मतलब होता है स्थित, बीच में स्थित। किसके बीच में? जो स्पर्श व्यंजनों के और ऊष्म व्यंजनों के बीच में स्थित हैं उनको अंतस्थ व्यंजन कहा जाता है। ये इनकी संख्या चार है। कौन कौन से? य, र, ल, व। य, र, ल, व, ये चार हैं। उसके बाद ऊष्म व्यंजन। ऊष्म व्यंजन वो होते हैं जिनका उच्चारण करने पर मुख के किसी न किसी भाग में ऊष्मता, गर्मी का एहसास होता है। हाय गर्मी, ऐसा कुछ नहीं, इतनी भी गर्मी नहीं लगती, हाय गर्मी नहीं, ऐसा नहीं। जैसे आप बोलेंगे श तो आपको गर्मी का एहसास होगा। जैसे आप बोलेंगे श, स, ह, तो आपको जहाँ भी इनका उच्चारण स्थान है वहाँ पर गर्मी का एहसास होगा। तो ऊष्म व्यंजन है, इनकी संख्या है चार। उसके बाद है आगत। आगत का मतलब है आई हुई। कहाँ से आई हुई? मौसी के घर से आई हुई, चाचा के घर से आई हुई, नहीं, दूसरी भाषाओं से आई हुई दुनिया है, दूसरी भाषाओं से आए हुए व्यंजन हैं, जिसमें ये देखो, ये लिखा हुआ यहाँ पर ज और ये लिखा हुआ यहाँ पर फ, पर अगर इनमें नुक्ता लगा दिया जाए नीचे, एक नुक्ता यहाँ पे, एक नुक्ता यहाँ, तो ये जो ज था ये पहले, ये ज हो गया। क्या हो गया? ज। और जो ये फ था पहले, ये फ हो गया। ठीक है, ज और फ। तो ज और फ ये कहाँ से आए? ये ये आपके कहाँ से आए? ये अरबी और फारसी भाषाओं से आपके लिए गए, अरबी भाषा से लिए गए हैं आपके। ये चीज आपको ध्यान रखनी है। ज और फ, इनकी संख्या कितनी है? दो है। उसके बाद अगले हैं संयुक्त। संयुक्त का मतलब है जुड़कर बने हुए, है ना। जैसे ये क्या लिखा हुआ है? क्ष, तो क और श से, त्र, त और र से, जिय, ज और य से, और श्र, श और र से। दो व्यंजनों के मेल से जो मिलकर बने हैं उनको संयुक्त व्यंजन कहा जाता है। इनकी संख्या है चार। और उसके बाद आखिरी बचते हैं उक्षिप्त या द्विगुण व्यंजन। उक्षिप्त किसको कहते हैं? उक्षिप्त व्यंजन उनको कहते हैं जिनके उच्चारण में जीभ पहले मूर्धा से टकराती है और झटके के साथ नीचे आती है, उनको कहते हैं उक्षिप्त व्यंजन। जैसे आप ये देखेंगे जो ट वर्ग है इसमें दो चीजें हैं, ट, ठ, ड, ट, ठ, ड, ढ और अण। <coughs> ये प्लेन यहाँ पर लिखे हुए हैं। ये इसका उच्चारण है ड और अगले का उच्चारण है ढ। ड से डमरू, ढ से ढक्कन। परंतु यदि हमने इसमें नुक्ता लगा दिया है ना, ये नुक्ता यहाँ पे लगा दिया ऐसे, और इसका नुक्ता लगा दिया यहाँ पर, तो इनका उच्चारण ही बदल जाएगा। ये है ड और ये है अड़, ये है ड, इसका उच्चारण होगा ड और इसका होगा अड़। आप बोल के देखो अड़, तो अड़ में क्या होगा, तो जीभ एकदम ऊपर जो छत है ना वहाँ पे टच होगी, झटके से नीचे आएगी, अड़। देखो महसूस करो। और दूसरी बात है, जो यहाँ पर ये ढ लिखा हुआ है, इसमें जब नुक्ता लग जाएगा ये हो जाएगा अढ़, अढ़। अब आप, आप इनका अंतर देखो। देखो जब बोलोगे आप, आप क्या बोलोगे, ढक्कन, सॉरी आप बोलो डमरू, तो ड की सेंस आ रही है आपको। पर आप बोलोगे पहाड़, तो पहाड़ में जो ड आया वो ड नहीं है, वो अड़ आया। उसके बाद ये देखो आप ढक्कन, ढक्कन, ढक्कन आपने बोला नॉर्मल है, पर जब आप अढ़ा बोलोगे, आप जब बोलोगे पढ़ाई, पढ़ाई, अढ़ाई, पढ़ा, देखो आ रहा है ना अड़, अढ़ की सेंस आ रही है। तो जब नुक्ता लग जाता है तो ये ड है, ये अढ़ में बदल जाता है, ढ अढ़ में बदल जाता है, इसको कहते हैं द्विगुण व्यंजन। ये हैं दो। तो भाई साहब गिन लो आप, 25 और 4 कितने हुए, 25 और 4 कितने हुए, 29, 29 और 4 कितने होते हैं, 33, 33 और 2 कितने होते हैं, 35, 35 और 4 कितने होते हैं, 39, 39 और 2 कितने होते हैं, 41। अगर पूछा जाए कि कुल व्यंजनों की संख्या कितनी है तो आपको सीधे बोलना है 41 है। परंतु यदि पूछा जाए कि मूल स्वरों की संख्या कितनी है, मूल व्यंजनों की, सॉरी मूल व्यंजनों की, यह भी प्रश्न आ जाएगा, मूल व्यंजनों की संख्या कितनी है, तो मूल व्यंजनों की संख्या आप बताएँगे 33। कुल पूछा जाएगा तो 41, मूल पूछा जाएगा तो 33। अगर आपसे पूछा जाएगा कि स्वरों की संख्या कितनी है तो 11, मूल स्वरों की संख्या तो 4, क्योंकि लघु और ह्रस्व को ही मूल स्वर बोला जा रहा है। और यहाँ पे ये मूल व्यंजन में क्या क्या आ जाएँगे, मूल व्यंजन में आपके स्पर्श व्यंजन, ये क वर्ग से पर वर्ग तक 25, अंतस्थ व्यंजन ग्यारह अलावा ये 4, और ऊष्म व्यंजन श श स ह ये 4, तो 25 और 4 29, 4 33 हो जाएँगे। तो ये रही आपकी आज की क्लास। उम्मीद करता हूं एक एक कॉन्सेप्ट दिमाग में छप गया होगा। इसका पीडीएफ आपको आ, मिलेगा कहां पर, इसका पीडीएफ आपको मिलेगा Telegram पर, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा और आप वहाँ से पढ़िए और नोट्स बनाइए, अच्छे से पढ़ते रहिए। क्लास अब आपके लिए कंटिन्यू रहेगी, इसी तरह छोटे छोटे टॉपिक्स अच्छे से डिस्कस करते रहेंगे। आप देख रहे थे ramjikipathshala, मैं हूँ राम भारद्वाज। जय हिंद, जय भारत।